Hello guys, welcome back to my channel SonamJha vlog. तो गाइस आप लोग देख रहे हो कि यहाँ पे मैं रो रही हूँ। रो क्यों रही हूँ वो आपको पता है, बस रोने का कारण और कुछ नहीं है। हंसने भी लगी देख लो। तो रोने का कारण है ये प्याज जो मुझे रुलाया है छीलने में। इसको मैं छील, छिलका जो उतारी हूँ ना, इसीलिए ये मुझे रुला दिया है। मेरा कपड़ा क्यों उतारा? तो अब मैं इसको काटूंगी और काटने के बाद मैं रो रही थी तो इसको लगा सही में मम्मी रो रही है, तो ये पीछे से देख लीजिए हंसाने का ट्राई कर रहा है। इसको पता नहीं है कि मम्मी क्यों रो रही है। तो चलिए, आज हमारे घर आया था चिकन, तो हम चिकन बनाने के लिए प्याज छीले थे, प्याज काटे थे। तो चिकन देख लीजिए बन रहा है, बन रहा है, बन के लगभग अस्सी परसेंट हो गया है, बीस परसेंट बचा हुआ है। तो देख लीजिए संडे, तो ये चिकन जो है भुन गया है, बहुत ही अच्छा, बहुत ही टेस्टी। प्याज, अदरक, लहसुन, मिर्च विर्च डाल के, धनिया वनिया डाल के बनाई हूँ, बहुत ही टेस्टी बनाया। दो लहसुन भी डाली हूँ, दिख रहा होगा आपको इस साइड में। तो बहुत ही टेस्टी चिकन बन के रेडी हो गया है। अब हम जो है इसको निकालेंगे खाने के लिए। तो प्याज, नमक, नींबू डाल के अच्छे से इसको मिला दीजिए, क्योंकि चिकन के साथ थोड़ा ज़रूरी होता है ना प्याज, नींबू, नमक। तो इसको अच्छे से मिला देंगे और फिर मिलाने के बाद सबके लिए खाना निकालेंगे। तो इसको अच्छे से मिला के और फिर जो है निकाल दिए हैं चिकन लेग पीस और चावल। ये चाहिए मेरे बेटे को, खाता है नहीं बट उसको चाहिए लेग पीस ही। तो इसको, इसका खाना निकाल दिए हैं और इसको दे देंगे। देख लीजिए ये, और आ रहा है अपना खाना लेने के लिए, और ये लेके और जाएगा खाना खाने के लिए। और खा के बताना ज़रूर कि कैसा बना है। तो देखिए ये खाना अपना लेके जा रहा है। और ये खाना निकाली हूँ मैं अपने, अपने लिए और अपने पति देव जी के लिए। ढेर सारा चिकन, चावल, रोटी भी बनाई थी क्योंकि रोटी भी खाते हैं हम लोग साथ में। और उसके बाद मैं बनाऊंगी अब लस्सी, छाछ, जिसमें मैं छाछ डाल के उसमें बूंदी मिलाऊंगी और काला नमक मिलाऊंगी और मिला के उसको अच्छे से, और उसके बाद गर्मी में थोड़ा ज़रूरी हो जाता है यदि आप ज़्यादा स्पाइसी खाओ तो, मसालेदार चीज़ें ज़्यादा खाओ तो छाछ वाछ पीना ज़रूरी होता है। फिर उसको अच्छे से मिला के और फिर मैं आगे बढ़ा दूँगी।
ये देख लो, खाली भी हो गया थाली तुरंत। तो फिर इतना टेस्टी बना था कि थाली खाली हो गया है और अब मैं भी खाऊंगी। और ये देखिए, ये मैं चिकन को तोड़ते हुए और चावल में लपेटते हुए, और अब जाएगा ये हमारे मुंह में। और बहुत ही टेस्टी बना है चिकन और चावल, बहुत ही टेस्टी था और थोड़ा स्पाइसी भी था। वो मेरे मुंह का कंडीशन देख के आपको लग ही रहा होगा, बहुत ही टेस्टी था। और ऐसे खाइए प्याज। उसके बाद जैसे ही ये कांड ख़त्म हुआ तो मैं डाली थी मेहंदी फूलने के लिए। मेहंदी में अनियन का रस वस मिला के, प्याज का रस मिला के, ये सब करके मेहंदी फुला करके और पति के बालों में लगाना था, मैं भी लगा ली। और हाथ देखिए कितना लाल हो गया। वीडियो।